दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में और 5 मार्च 2022 की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। प्लास्टिक रिसाइकलिंग और अपशिष्ट प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन 2022 ये नई दिल्ली में आयोजित किया। इसका उद्घाटन किसने किया? सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम राज्य मंत्री भानु प्रताप सिंह वर्मा ने। तो याद रखिएगा, 4 मार्च 2022 को नई दिल्ली में प्लास्टिक रिसाइकलिंग और अपशिष्ट प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया था। इसका आयोजन एमएसएमई मंत्रालय द्वारा all India plastic manufacturing association के सहयोग से 4-5 मार्च के बीच किया जा रहा है। Intergovernmental panel on climate change IPCC report जारी हुई है। Intergovernmental panel on climate change working group 2 की रिपोर्ट जलवायु परिवर्तन 2022 प्रभाव, अनुकूलन और भेद्यता शीर्षक से जारी की गई है। यह दावा करता है कि बाढ़ और सूखे के बढ़ते खतरे भारत और पाकिस्तान को जलवायु परिवर्तन के लिए सबसे अधिक संवेदनशील बना देंगे। उड़ीसा, असम, मेघालय, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड सबसे अधिक प्रभावित होंगे। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि 2040 तक जलवायु परिवर्तन से खतरों में वृद्धि के साथ दुनिया को भूखा, बीमार, कहीं अधिक खतरनाक और गरीब बनाने की उम्मीद है। ध्यान रखिएगा। 2050 तक समुद्रों के बढ़ने के साथ अरबों लोगों को तटीय बाढ़ के जोखिम का सामना करना पड़ेगा। भले ही ग्लोबल वार्मिंग 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित हो, लेकिन उत्तरी अमेरिका में मानव जीवन, आजीविका और सुरक्षा को बढ़ते समुद्र के स्तर, गंभीर तूफान और तूफान के कारण जोखिम का सामना करना पड़ेगा, खासकर क्षेत्र के तटीय क्षेत्रों में। इस रिपोर्ट में इस बात पर प्रकाश डाला गया है कि स्थान निर्जन होते जा रहे हैं, लोग अपने घरों से विस्थापित हो, हो जा रहे हैं, प्रवाल लुप्त हो रहे हैं, जो प्रवाल भित्तियां हैं, प्रजातियों की संख्या घट रही है, सिकुड़ रही है और बर्फ बढ़ रही है। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल की बात करें तो आईपीसीसी की स्थापना संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और विश्व मौसम संगठन द्वारा वर्ष 1988 में की गई थी। यह जलवायु परिवर्तन पर नियमित वैज्ञानिक आकलन, इसके निहितार्थ और भविष्य के संभावित जोखिमों के साथ साथ अनुकूलन तथा शमन के विकल्प भी उपलब्ध कराता है। इसके एक सौ पंचानवे सदस्य देश हैं। इसका मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। 1.5 डिग्री सेल्सियस ग्लोबल वार्मिंग क्या है? तो मानव गतिविधियां पूर्व औद्योगिक स्तर से वर्तमान में 1 डिग्री सेल्सियस ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने का प्रमुख कारण रही हैं। अगर यह ग्लोबल वार्मिंग वर्तमान दर से लगातार बढ़ती रही तो वर्ष 2030 से वर्ष दो हज़ार बावन के बीच 1.5 डिग्री सेल्सियस तक की वृद्धि हो जाएगी। मानव जनित कार्बन अवसर्जन के कारण ग्लोबल वार्मिंग की लगातार बढ़ती दर के परिणाम स्वरूप जलवायु प्रणाली में दीर्घकालिक परिवर्तन की संभावना बनी हुई है।
इंडिया इंडस्ट्री वाटर कॉन्क्लेव में एनएमसीजी को मिला स्पेशल जूरी अवार्ड। स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन एनएमसीजी को सातवें इंडिया इंडस्ट्री वाटर कॉन्क्लेव और फिक्की जल पुरस्कारों के नौवें संस्करण में स्पेशल जूरी अवार्ड से सम्मानित किया गया, जो आभासी रूप से दो तीन मार्च 2022 से आयोजित किया गया था। एनएमसीजी को सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत 12 अगस्त 2011 को एक सोसाइटी के रूप में पंजीकृत किया गया था। इसने राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की कार्यान्वयन शाखा के रूप में कार्य किया। नेक्स्ट जनरेशन गोज टी मौसम उपग्रह लॉन्च। नासा ने गोज टी मौसम उपग्रह लॉन्च किया है। ये नेक्स्ट जनरेशन की मौसम उपग्रह है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने Cape Canaveral Space Force Station Florida से चार अगली पीढ़ी के मौसम उपग्रहों की एक श्रृंखला में तीसरे geo stationary operational environmental satellite GOES को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। उपग्रह को गोज टी नाम दिया गया है। एक बार उपग्रह अपनी भूस्थिर कक्षा में स्थापित हो जाने के बाद इसका नाम बदलकर गोज टी से गोज एटीन कर दिया जाएगा। वायु शक्ति अभ्यास पोखरन रेंज राजस्थान। तो भारतीय वायुसेना सात मार्च को राजस्थान के जैसलमेर में पोखरन रेंज में होने वाले अभ्यास वायु शक्ति का संचालन करेगी। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि प्रधानमंत्री होंगे। इस अभ्यास में पहली बार राफेल विमान हिस्सा लेंगे। अभ्यास वायु शक्ति का आयोजन भारतीय वायुसेना द्वारा हर तीन साल में एक बार किया जाता है। आखिरी वायु शक्ति अभ्यास 2019 में हुआ था। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट के दिग्गज शेन वार्न का बावन साल की उम्र में निधन हो गया। तो ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट के दिग्गज शेन वार्न का संदिग्ध दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। उनका थाईलैंड के कोह समुई में निधन हो गया। उनका शानदार अंतर्राष्ट्रीय कैरियर पंद्रह वर्षों में फैला और उन्होंने 708 टेस्ट विकेट लिए, जो एक ऑस्ट्रेलियाई के लिए सबसे अधिक और केवल मुथैया मुरलीधरन के बाद दूसरे सबसे अधिक विकेट थे। वह 1999 में ऑस्ट्रेलिया की वर्ल्ड कप जीत और उन्नीस सौ तिरानवे और 2003 के बीच पाँच एशेज जीतने वाली टीमों के एक सदस्य थे। चार मार्च से न्यूजीलैंड में शुरू हुआ बारहवां आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप। तो आईसीसी महिला विश्व कप 2022 चार मार्च 2022 को न्यूजीलैंड में शुरू हुआ। यह राउंड रॉबिन प्रारूप में खेला जाएगा। इसमें आठ टीमें भारत, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका, इंग्लैंड और वेस्टइंडीज शामिल हैं। आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का फाइनल तीन अप्रैल को क्राइस्टचर्च के हेगले ओवल में खेला जाएगा। यह कार्यक्रम पहले 2021 में आयोजित होने वाला था, लेकिन कोविड के कारण इसको स्थानांतरित कर दिया गया। 2022 के शीतकालीन पैरालंपिक खेलों में रूस, बेलारूस के एथलीटों पर लगी रोक। तो अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक कमेटी ने 2022 बीजिंग शीतकालीन पैरालंपिक में रूस और बेलारूस के एथलीटों के भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह खेल 4 से 13 मार्च 2022 के बीच आयोजित किए जा रहे हैं। बीजिंग पैरालंपिक खेलों के ग्रीष्म और शीतकालीन दोनों संस्करणों की मेजबानी करने वाला पहला शहर बन गया है।
राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस चार मार्च को मनाया जाता है। इस बार का जो विषय रहा, nurture young minds develop safety culture. तो nurture young minds develop safety culture इस बार की थीम रही। क्विज में क्या है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नायर को। किस देश ने सेल्फ फोर्स ग्लोबल इंडेक्स के हिस्से के रूप में सर्वेक्षण किए गए उन्नीस देशों के बीच डिजिटल तत्परता पर सबसे अधिक स्कोर किया है? तो भारत ने। ठीक है। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने अधिकार और जोखिम विश्लेषण समूह द्वारा जारी इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो जम्मू और कश्मीर। 2026 तक प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है 2026 तक के लिए? तो ये छियालीस सौ करोड़ रुपए। ठीक है। पीएम के एस वाई प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का पुराना नाम क्या है? तो इसका नाम संपदा है। तो मई 2017 में केंद्र सरकार ने छः हजार करोड़ रुपए के आवंटन के साथ संपदा कृषि समुद्री प्रसंस्करण और कृषि प्रसंस्करण समूह के लिए विकास के लिए योजना शुरू की थी। अगस्त 2017 में इस योजना का नाम बदलकर पीएम के एस वाई कर दिया गया था। तो अब संपदा का नाम क्या हो गया है? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई, सॉरी, कृषि संपदा योजना, प्रधानमंत्री कृषि संपदा योजना भी इसका नाम हो गया है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।